हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों, Cooking with Aastha channel में आपका फिर से स्वागत है। आज हम जानेंगे कि आप मलाई से किस तरीके से घी जो है वो घर पे आसानी से बना सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको दूध को गर्म होने के लिए रख देना है। दूध को गर्म करते वक्त आपको गैस का जो फ्लेम है वो लो पे रखना है। धीमी आंच पे दूध को हमें कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए उबालना है। अगर आप चाहते हैं कि दूध की जो मलाई की जो परत है वो बहुत ही मोटी हो, तो इसके बाद हमने गैस को बंद कर देना है और हमने दूध को ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। जब दूध बहुत ही अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो आप देखेंगे कि मलाई की एक मोटी परत जो है वो जम जाएगी। और इसके बाद हम चम्मच की सहायता से रोज़ हमें दूध को दो टाइम, जैसे हम सुबह और रात को गर्म करते हैं, तो धीमी आंच पे आपको लगभग 10 मिनट के लिए इसको गर्म करना है। ठंडा होने पे जो मलाई जो जम जाएगी उसे हमें एक बर्तन के अंदर रोज़ हमें इकट्ठा करना है। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही मलाई जो है वो इकट्ठी कर रखी है लगभग पाँच दिन की, जो कि हमने दो टाइम गर्म कर कर के इकट्ठा किया है। तो आप देख सकते हैं कितनी सारी मलाई जो है वो यहाँ पे हमने इकट्ठा कर रखा है। अब हमने करना कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको गैस की फ्लेम को ऑन करना है और धीमी आंच पे हमें इसे बहुत ही अच्छे से मेल्ट होने देना है। कुछ देर बाद आप देखेंगे कि घी जो है वो निकलने लग जाएगा। तो मलाई से जो घी निकालना है वो दोस्तों बहुत ही आसान है। आप सिर्फ मलाई को इकट्ठा करें और गैस पे इसे रख दें धीमी आंच पे। धीरे धीरे मलाई जो है वो मेल्ट होने लग जाएगी और जो घी है वो अपने से ही बनने लग जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से जो घी है वो बन रहा है। दस मिनट के लिए हमें मलाई को इसी तरीके से मेल्ट होने देना है। गैस को हमने बंद कर दिया है और अब हम इसे कुछ देर के लिए ठंडा होने देंगे। ये लगभग ठंडा हो चुका है। अब हमने छन्नी की सहायता से इसे छान लेना है और बची हुई जो मलाई है उसे हमने हटा करके फेंक देना है। और अब हम इस घी को, जो शुद्ध घी है, आप चाहें तो पूजा पाठ में इसका इस्तेमाल कर लें और चाहे तो आप घर में कोई भी रेसिपी बनाएं तो आप उसे खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये घर की बनी हुई शुद्ध घी है जिसको हमने बहुत ही आसानी से कम टाइम में बनाया। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन में आपको जानकारी मिलती रहे। आप चाहे तो हमें Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों।